जैन्दो सोंदे मातरा आईश्मान खुराना के जो कि लंबे अर्से से एक अदर्द हिट के लिए तरस रहे हैं जोनर से हट के जो मूवीज बनाया करते हैं कहीं न कहीं आज की लेट में वो खोसी गई हैं डॉक्टर जी से कहीं न कहीं उनको थोड़ावत सपोर्ट ज़रूर मिला है लेकिन उस मूवी ने भी वो एक बेतखाशा कमाई नहीं करी जो कि उनकी अकसर लीग से हट कर बनने वाली फिल्में कर देती हैं ऐसे मैं अब उनकी एक नई मूवी का ट्रेलर निकल कर सामने आया है एक्शन हीरो जिसमें के उनके साथ जैदीब साहब भी दिखाई दे रहे हैं अलणब गोस्वाम है मतलब उस एंकर को देखकर जो एक एंकर दिखाया गया आपको पूरा यही फील आया है का चाहिए आवाज हो चाहिए हाओ भाव हो चाहिए बोलने का तरीका हो कि वह अलणब गोस्वामी को ही कौपी किया जा रहा है शाथ शाथ जो इस समय हमारे बीच में चल रहा है कि भई बॉल्यूड वालों से कहा जा रहा है कि भई यह तुम हमारे पैसे लेकर ही स्टार बन रहे और तुम हमी को पेले जा रहे हो इन सबी चीजों का रिफरेंस भी इस ट्रीलर में देखने के लिए मिल रहा है और यहाँ पर बॉयकॉट की बाद भी चल रही है तो सीडी सी बात है यहाँ पर जो एक मनुदशा है इस समय लोगों की उसको कही न कहीं कैप्चर करने की यहाँ पर डारेक्टर ने कोशिश करी लेकिन मुद्दा वही आ जाता है फिर उसे कि क्या इन चीजों से पब्लिक को कोई फरक पड़ेगा क्या पब्लिक इन चीजों के कारण कैच करेगी इस मूवी को अब यह तो खेराने वाल वक्त ही बताएगा ज़रा बात कर देते हैं ट्रेलर की जो कि इस समय मतलब बहुत जादा तो नहीं लेकि फिर भी प्रामिसिंग लग रहा है आईश्मान खुराने के फिल्म एन एक्शन हीरो का ट्रेलर रिलीस हो गया है काफी समय से इस फिल्म को लेकर आईश्मान ने सस्पेंस बनाया हुआ था ट्रेलर में काफी एक्शन है क्योंकि एक्शन हीरो पर ही बनी फिल्म में आईश्मान खुराना हीरो के किरदार में ट्रेलर के शुरुआत होती है आईश्मान से जो गाड़ी में बैटे होते है तब ही उनकी गाड़ी पर हमला होता है और रहें मारने आ जाते हैं जैदीप एहलावत जो कि फिल्म में एक मुनिसिपल काउंसिलर का किरदार निभा रहे हैं। जैदीप अपने भाई के मौत के लिए आईशमान से बदला लेने आते हैं क्योंकि आईशमान पर उनके भाई को मारने कारूप है। आईशमान जो कि एक आईशमान जिन्दगी जी रहे होते हैं फिर एक क्रिमिनल की तरह सबसे चिपते चिपाते परेशान हो जाते हैं और वहीं उनके फैंस अब उन्हें बॉयकाट करने के डिमांट करने लगते हैं। नहीं बलकि और भी कई लोग हैं जो कि एक्शन हीरो को मार दे आएं। इससे फिल्म में और बीज़ा सस्पेंस नजर आने वाला है। कुल मिलाकर ट्रेलर से यह तो एक्लियर होता है कि फिल्म एक्शन और सस्पेंस से भरी होई होने वाली है। साथ-साथ इसके अलावा ट्रेलर में जो एक सीन आया है जिसने सबीका ध्यान खीचा और वो है मलाइका रोला। ट्रेलर मलाइका कुछ ग्लैमिलर्स मूव्स भी करती हैं और फिल्म में वो सिर्फ एक गाने में नजर आएंगी या उनका स्पेशल अपिरियंस है यह तो आने वाला समय ही बताएगा। फिल्म को लेकर आईश्मान से बात करते हुए का कि यह मेरे लिए एक अलक तरह की फिल्म है इसके जरीये में हमेशा की तरह कोई मैसेज नहीं दे रहा हूँ इसमें सिर्फ थ्रिल है यह एक रोला कोस्टर राइड है मज़िदार बात यह है कि एक सूपर स्टार जब ऐसे बात करें तो फिल्म 2 दिसंबर को रिलीज होने वाली है तो अब्विस सी बात है इस मूवी के लिए ज्यादा इंतजार करना नहीं पड़ेगा महीने बड़ से भी कम कसना बचा है लेकिन हां आईश्मान खुराना एक नए पैकेज में क्या चीज लेके आने वाले है यह दे